गुड इवनिंग हमारे क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो आपकी अंतिम प्रहार श्रृंखला में रिवीजन बैच चल रही है उसकी चौदहवीं क्लास पे चलेंगे। और इस चौदहवीं क्लास में आज हम लोग देखेंगे रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस से संबंधित महत्वपूर्ण एवं बोर्ड परीक्षा में आए हुए प्रश्नों को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। और इसके पहले परिचय आपकी तेरह क्लास हो चुकी है रिविजन बैच की। यदि उसमें से आपकी कोई भी क्लास छूटी हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी English revision batch class tenth करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी, उसमें सारी क्लास एक शेड्यूल वाइज लगी हुई होंगी, तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और प्यारे इस अंतिम प्रहार श्रृंखला की कोई भी क्लास मिस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहीं से आपके बोर्ड परीक्षा में प्रश्न बनेगा, इससे अतिरिक्त एक भी प्रश्न नहीं बनेगा। तो प्यारे इसलिए कोई भी क्लास मिस नहीं होनी चाहिए। तो जल्दी से आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और क्लास टेंथ के हर एक बच्चे तक वीडियो को अवश्य शेयर कर देंगे। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। अब यहाँ पर ध्यान देना, आपकी बोर्ड परीक्षा में एक जो है गलत ऑर्डर का वाक्य दिया होगा, उसे सही ऑर्डर में लिखना होगा। और वाक्य सही ऑर्डर में कब लिखा जाता है? पहले सब्जेक्ट होगा, फिर उसके बाद वर्ब होता है, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट होता है। ये सही ऑर्डर, सही क्रम होता है वाक्य का। अब देखो, आप जो है जब इसे करना शुरू करोगे, आप जैसे क्रमवाइज सब्जेक्ट लेके उसके बाद आप वर्ब लिखे, ऐसे आप आसानी से सारी चीज़ों को एक, एक कलेक्शन वाइज करते चले जाएंगे। आपको इसका भी ध्यान नहीं है, बस आपको बस इतना ध्यान रखना है, सब्जेक्ट पहले नंबर पे, वर्ब दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे आपका ऑब्जेक्ट होगा। इस चीज़ को ध्यान दोगे तो बाकी अन्य शब्द भी जो आएंगे, बाकी इसमें और भी अन्य शब्द आते हैं, जो भी अन्य शब्द आएंगे आप आसानी से सटीकता से जहां पर भी अर्थ निकल रहा होगा वहीं से अर्थ निकालते हुए रखते हुए चले जाएंगे। अब चलते हैं, दस आज प्रैक्टिस करा देंगे, दस में प्यारे आप बेहतरीन ढंग से पारंगत हो जाएंगे, आपको कहीं कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं होगी। पहला हमने लिखे हुए in evening play football with the. अब ये आपका वाक्य लिखे हुए हैं, अब इसमें आपको इसे सही क्रम में लिखने हुए हैं, मीन्स इसे सही अरेंजमेंट करना है। अब इसका राइट अरेंजमेंट क्या हो जाएगा, मीन्स सही क्रम क्या हो जाएगा, पहले आप सब्जेक्ट लिखोगे, सब्जेक्ट आपका वी हो जाएगा, सब्जेक्ट आपका वी ही है ना, तो आप वी पीछे जो लिखा हुआ है उसे उठा करके पहले कर दिए। अब उसके बाद आपका वर्ब है, वर्ब खोजो, in evening play football with the में वर्ब क्या है, प्ले है, खेलना है, वर्ब आपकी क्या हो जाएगा, प्ले मीन्स खेलना हो जाएगा, तो हम सब्जेक्ट के बाद वर्ब लिख दिए we play. अब ऑब्जेक्ट लिखो, ऑब्जेक्ट आपका फुटबॉल हो जाएगा, तो आपका क्या हो गया, we play football हो गया। और लास्ट में आपने इन दी इवनिंग जोड़ देने हैं, जो इन दी इवनिंग आपका लिखा हुआ है, जो बाकी बचा हुआ है आपको एक सही क्रम में लिख देना है, इन दी इवनिंग ही होगा, उसके दी तो पहले हो नहीं सकता है, तो इन दी इवनिंग हो जाएगा। तो सिंपल से आपने कर दिया we play football in the evening, ये आपका सही राइट अरेंजमेंट हो गया, मीन्स सही क्रम हो गया। इसी तरह से आपके बोर्ड परीक्षा में पूछेगा, गलत क्रम दिया होगा उसे आपको सही क्रम में इस तरह से लिखना होगा। बहुत आसान होता है प्यारे, आपका एक नंबर का प्रश्न आएगा और एक नंबर पाना बहुत आसान होता है। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, सेकंड हमने लिखे हुए हैं fever last Been has from suffering night he since. तो आप इसे सही क्रम में लिख रहे हैं। सही क्रम में पहले सब्जेक्ट खोज लो। सब्जेक्ट आपको दिख रहा होगा लास्ट में ही लिखा हुआ है ना, तो मीन्स ही आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, ही आपने लिख दिया। अब उसके बाद वर्ब लिखोगे। अब इसमें हैज़ बीन, हैज़ बीन का प्रयोग किया गया है और आपको पता है हैज़ बीन क्या होती है, हेल्पिंग वर्ब होती है। तो आप हेल्पिंग वर्ब पहले लिखोगे फिर उसके बाद मेन वर्ब लिखते हो, तो आपका हेल्पिंग वर्ब आपका हैज़ बीन हो गया, हैज़ बीन आपने लिख दिया, he has been हो गया। अब उसके बाद मेन वर्ब लिखोगे, मेन वर्ब आपका क्या हो गया, सफ़र है, तो मीन सफरिंग आपका है, तो क्या लिख दिए, he has been suffering. किससे सफरिंग है, किससे कष्ट उठा रहा है, फीवर से सफरिंग है ना, तो फ्रॉम फीवर कर दी। कब से है, सिंस लास्ट नाइट ना, तो प्यारे सिंस समय के लिए सिंस फार का प्रयोग करते हैं ना, तो यहाँ पर समय के लिए निश्चित समय है तो इसलिए सिंस का प्रयोग किया है, तो सिंस उसके बाद लास्ट नाइट कर देंगे। लास्ट नाइट समय दिया हुआ है ना, तो सिंस लास्ट नाइट हो गया, आपने आसानी से कर दिया। He has been suffering from fever since last night कर दिया, आसानी से आपने कर दिया। प्यारे आप अरेंजमेंट बनाने के लिए बस सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट याद रखो, बाकी जो भी शब्द लिखे हुए होंगे वो आसानी से उसी बीच में एडजस्ट हो जाते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। अगले पे चलते हैं प्यारे, अगला है reads a he daily magazine. अब इसे आपको सही क्रम में करने हैं। आपको पता है सब्जेक्ट इसमें ही है, तो ही सबसे नंबर पहले पे रखोगे, ही हो गया। उसके बाद वर्ब खोजोगे, वर्ब आपका रीड है, तो आपका क्या हो गया, ही रीड्स हो गया। अब उसके बाद वह ही रीड्स, वह क्या पढ़ता है, मैगजीन पढ़ता है ना, ही रीड्स अ मैगजीन हो गया। उसके बाद डेली आप जो बचा हुआ है लिख देना है, मैगजीन आपका ऑब्जेक्ट हो गया, तो he reads a magazine daily हो गया। आपने आसानी से कॉन्सेप्ट बना दिया, he reads a magazine daily कर दिए, तीसरा आपका कंप्लीट हो गया। चौथे पे चलते हैं प्यारे, चौथा आपका है success should hard work for we. अब इसे आपको सही क्रम में रखने हैं। सही क्रम में कैसे होगा, पहले सब्जेक्ट रखेंगे, सब्जेक्ट आपका वी है तो वी हमने पहले रख दी, वी हो गया। उसके बाद आपको रखने हैं क्या, शुड का प्रयोग करना है, हेल्पिंग वर्ब आपका है शुड ना, तो शुड लगा दिए, we should हो गया। मेन वर्ब आपका वर्क कार्य करना होता है तो we should work हो गया। We should work hard for success, सफलता के लिए हमें क्या करना चाहिए, कठिन परिश्रम करना चाहिए। आपने आसानी से बना दिया, we should work hard for success आपने बना दिया। तो प्यारे यही हम कह रहे हैं, आप कॉन्सेप्ट समझ जाओ, ये बहुत आसान होता है। बस अगर आप कॉन्सेप्ट समझ गए प्यारे तो बहुत इजी सा लगेगा। ठीक है, आगे चलते हैं, पांचवें पे चलते हैं। पांचवा आपके सामने है me give it to something please. आप इसमें कैसे करोगे, आपको पता है इंपरेटिव सेंटेंस है और इंपरेटिव सेंटेंस में अगर प्लीज़ लगा हुआ है तो प्लीज़ हमेशा पहले वाक्य आता है, तो आ गया प्लीज़ पहले लिख दिए। उसके बाद वर्ब आती है इंपरेटिव सेंटेंस में, तो आपने प्लीज़ के बाद गिव लिख दिया। अब गिव के बाद क्या आएगा, मी आएगा, प्लीज़ गिव मी समथिंग, और मी मुझे दो, मुझे क्या दो, कुछ दो ना, तो क्या हो गया, प्लीज़ गिव मी समथिंग, किस लिए, टू ईट, खाने के लिए। तो आपका आसानी से आपने क्या कर दिया, please give me something to eat, आपने इस तरह से आसानी से करके इसे सही अरेंजमेंट कर दिया, सही क्रम में कर दिया, please give me something to eat कर दिया। आगे बढ़ते हैं प्यारे, छठे एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। छठा आपके सामने है Week last Madras in was I. आप आई आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आपने पहले लिख दिया, आई हो गया। अब उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आपकी क्या है, वाज है, और वाज ही इसमें प्रयोग किया गया है, बाकी मेन वर्ब का प्रयोग नहीं किया गया है, तो आपका I was हो गया। I was in Madras, मैं मद्रास में था, लास्ट वीक मीन्स पिछले सप्ताह हो गया आपका कंप्लीट हो गया। I was in Madras, मैं मद्रास में था, लास्ट वीक पिछले सप्ताह, पिछले सप्ताह मैं मद्रास में था। आप अर्थ भी निकालोगे तो अगर कॉन्सेप्ट बनाने के बाद जो सही क्रम सही ऑर्डर में रखोगे आपका अर्थ भी बेहतरीन ढंग से निकल जाएगा। अगर ऑर्डर इसका सही नहीं होगा तो अर्थ भी सही से नहीं निकलेगा। तो इस बात को, इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में सेट की रहो, आपका आसानी से हो जाएगा। तो प्यारे ए हो गया आपका राइट अरेंजमेंट हो गया। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, सातवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन आपके सामने है, has my book taken who. अब हु वाला वाक्य है, हु वाले वाक्य में पता है आपको हु पहले नंबर पे आएगा, हु आपने लिख दिया। हु के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाते हो, who has हो गया। मेन वर्ब लगाएंगे तो टेकन आपका मेन वर्ब आएगी, who has taken, वो किसने मेरी लिया, किसने मेरी क्या लिया, my book मेरी पुस्तक ने लिया ना, तो आपने क्या कर दिया, who has, who has taken my book, आपने, आपने आसानी से कर दिया। Who has taken my book आपने इसे आसानी से कर दिया। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत समस्या प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे, अगले पे आठवें नंबर पे बढ़ते हैं और जल्दी से वीडियो को लाइक करते चलो, एकदम बेहतरीन ढंग से बता रहे हैं, सारे एकदम सटीकता से बेहतरीन ढंग से बता रहे हैं। वीडियो को जल्दी से लाइक करते चलो और सभी बच्चों तक पहुंचा देना वीडियो प्यारे बच्चे, जो भी क्लास टेंथ के बच्चे हैं। अब यहाँ पर देखना, innings by an the match won India. अब इसमें सब्जेक्ट क्या है, इंडिया है, तो आपका इंडिया पहले हो जाएगा। अब वर्ब क्या हो जाएगा, ओन, जीतना, जीतना आपका वर्ब हो जाएगा, तो इंडिया ओन। क्या जीता इंडिया, क्या जीता, मैच जीता ना, इंडिया ओन दी मैच हो जाएगा। अब कैसे जीता, बाई एन इनिंग्स, मीन्स एक इनिंग्स से जीता, एक पारी से जीता। आपने सिंपल सा जैसे कॉन्सेप्ट बना दिया, India won the match, India subject हो गया, ओन आपका वर्ब हो गया, उसके बाद जो है आपका दी मैच क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। उसके बाद बाई बाई के बाद अन्य शब्दों को उसके बाद जोड़ देते हैं, बाई एन इनिंग्स हो गया, तो India won the match by an innings आपने आसानी से कर दिया, आपको कोई दिक्कत समस्या प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। आगे बढ़ते हैं प्यार से, अगले पे पढ़ते हैं, नौवें पे बढ़ते हैं, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। और प्यार से जितना भी हमने दसों लिए हुए हैं, दसों आपके बोर्ड परीक्षा में आए हुए प्रश्न हैं, ऐसा कोई भी प्रश्न नहीं लिए हुए हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा में आया हुआ ना हो, अपने मन से नहीं बनाए हुए हैं प्यार से, जो आपका बोर्ड परीक्षा में आया हुआ है उसमें से महत्वपूर्ण छाटे हुए हैं। अब यहाँ पर देखना आपका regular keeps exercise fit us, इसे आपको करेक्ट करना है। करेक्ट कैसे हो जाएगा, रेगुलर एक्सरसाइज आपको पहले आ जाएगा, सब्जेक्ट आपने रेगुलर एक्सरसाइज बना दिया, रे, रेगुलर एक्सरसाइज। अब उसके बाद क्या रखोगे आप, आप वर्ब रखोगे, कीप आपका वर्ब होता है, तो रेगुलर एक्सरसाइज कीप्स हो गया, अस ऑब्जेक्ट हो गया, अस आपका लिख दिए, regular exercise keeps us fit हो गया, आपने कर दिया, regular exercise keeps us fit, आपने इसे नौवें को आसानी से चेंज कर दिया। दसवें और अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते प्यारे, आज की इस क्लास का दसवां और अंतिम क्वेश्चन है। अंतिम क्वेश्चन है, Gautam Prince married married was Yashodhara princess to beautiful. अब इसे आपको कन्वर्ट करना है, सही ऑर्डर में लगाने हैं। तो प्यारे इसमें सही ऑर्डर में आपका क्या हो जाएगा, गौतम बुद्ध, ये जो है गौतम आपका सब्जेक्ट है, तो क्या हो जाएगा प्रिंस गौतम, क्योंकि प्रिंस भी शब्द प्रयोग किया गया है तो प्रिंस उसका जो एडजेक्टिव होगा उस नाउन के पहले ही प्रयोग करेंगे ना, तो एडजेक्टिव प्रिंस का एडजेक्टिव क्या है, सॉरी गौतम का एडजेक्टिव क्या है, प्रिंस है, तो हम प्रिंस का प्रयोग जो है गौतम के पहले लगाएंगे ना, नाउन के पहले लगाएंगे ना, तो आपका क्या हो जाएगा प्रिंस गौतम। अब उसके बाद वाज हेल्पिंग वर्ब है तो वाज हमने लगा दिया। उसके बाद मेन वर्ब खोजेंगे, मेन वर्ब आपके सामने क्या है, मैरिड है, तो क्या हो जाएगा प्रिंस गौतम वाज मैरिड। यहाँ तक तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब किससे शादी किए, टू ब्यूटीफुल प्रिंसेस यशोधरा से शादी की है ना, टू आपसे जोड़े, टू आपसे जोड़ दिए। उसके बाद ब्यूटीफुल प्रिंसेस यशोधरा ही लिखेंगे ना। अब ये विशेषण सारी चीज़ें हैं, ब्यूटीफुल प्रिंसेस जो सारी चीज़ें हैं एडजेक्टिव के काम कर रहे हैं, तो इसलिए ब्यूटीफुल प्रिंसेस यशोधरा आपने कर दिया, आसानी से हो गया। Prince Gautam was married to a beautiful princess Yashodhara. आपने इस तरह से कॉन्सेप्ट बना करके बेहतरीन ढंग से आपने कर दिया। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब आपको रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस से कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह से आपको बोर्ड परीक्षा में जो भी आएगा आपको इसी तरह से रीऑर्डर करने हैं। एक बात बस इतना ध्यान देना है, रीऑर्डर करने के बाद प्यारे आपको उसका हिंदी अर्थ निकाल लेने हैं। अगर हिंदी अर्थ सटीक ढंग से बैठ रहा है तो मतलब समझो आपका बिल्कुल बेहतरीन सबसे सही है। अगर हिंदी अर्थ में कोई दिक्कत आ रही तो समझो आपका कहीं ना कहीं तब दिक्कत है। इस बात को समझ जाना प्यारे बच्चे, ये आपका एक बेहतरीन ढंग से आपने कवर कर लिया रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस का। अब उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे। अगली क्लास पे आपसे देखते हैं, अगर टाइम रहेगा तो आज ही अगली क्लास देंगे, नहीं तो कल सुबह आपको मिल जाएगी अगली क्लास, ठीक है। और परसों आपका साइंस का पेपर है तो इसलिए कल ज़्यादा क्लासेस नहीं होंगी। कल दो या तीन क्लासेस आपको सुबह दोपहर तक मिल जाएंगी, बाकी शाम को कोई क्लास नहीं मिलेगी क्योंकि आपकी बोर्ड परीक्षा है परसों, तो इसलिए शाम को कोई क्लास नहीं मिलेगी प्यारे बच्चे कल, ठीक है। परसों जो पेपर दे के आओगे तो फिर दोपहर के बाद से लगातार आपको क्लास मिलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद अंग्रेजी का ही अगला पेपर है। तो इसलिए प्यारे बच्चे, अ, अ, कल जो है दोपहर तक ही आपको जो भी क्लासें मिलेंगी, कल दोपहर तक ही आपको क्लासेस मिलेंगे। तो प्यारे बच्चे ये आज की क्लास हो गई, मिलते हैं अगले क्लास में। हाँ, जो है आज की क्लास समाप्त करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और क्लास टेंथ के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर और कर देंगे प्यारे बच्चे जो भी इस बार की बोर्ड परीक्षा दे रहे हैं। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करते हैं। आप पीछे जाकर शुरुआत का, शुरुआत को तो नहीं बदल सकते हैं, लेकिन जहाँ से हैं वहीं से शुरू करके रिजल्ट को ज़रूर बदल सकते हैं। तो प्यारे बच्चे आप पिछला समय जो बीत गया है उसे नहीं बदल सकते हैं, लेकिन जहाँ से हैं अभी से आप मेहनत करोगे तो आपका रिजल्ट बेहतरीन आएगा। तो इसलिए इस बात को ध्यान रखना और पूरी मेहनत करना, ऐसी आपसे उम्मीद करते हैं। इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन अगली क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।